जी असलाम लेकुम स्टूडेंट हमने स्टार्ट किया हुए डी एए मैथ कोड़ 233 का चैप्टर नुबर 7 जो इंटीग्रेशन के है और एक्सराइज 7.1 का क्वेशन नुबर 18 इस से पहले हमने 17 पार्ट्स की है वह हमारे पास अलजबरा के थे लेकिन इसमें एक वस्न हमारे पास है जो exponential function में यान एक्स कीपावर एक्स का स्केर रूट और एक्स का स्केर रूट एब डी एक्स जानी एक्स इए कि हमारे पास E-की पावर X जो integration होते हैं घिके सब je हमारे पास E-की पावर X ही है'S ही है घुक है की Huawei 이 müचति अधनी ना होता है यहां सबसे पहले सिंब्लीफाइक करने हैं अगर हम student देखें, इसकी जो power हमारे पास है, x का scale root, अगर मैं इसका derivative लेना चाहूं, d over dx, x का scale root is equal to, यहाँ पे इसकी power 1 by 2 है, तो मैं यहाँ पे power rule यूज करूँगा, derivative का क्या power rule है, power start पे आजाएगी, base same as it is, और 1 by 2 में से minus 1 करेंगे तो, minus 1 by 2, अब x negative में है, तो इसको जब नीचे लेकर आएगा, तो 1 by 2 हो जाएगा, तो 1 by 2 को मैं लिखूँगा, x का scale root, यानि अगर हम x का scale root का derivative लें, तो मेरे पास answer आता है, 1 over 2 and x का scale root, तो हमने यहाँ पे यह चेक किया, यह देखेंगे, यह divide में x का scale root है, तो हमने यहाँ से कुछ न कुछ न कुछ हमने यह सिखा, कि मारे पास x का scale root का, x का यह है, इसका यह derivative मौझूद है, लेकिन मेरे पास 2 मौझूद नहीं है, लेकिन यह है, यह exponential function, तो इसको solve हम कैसे करेंगे, सबसे पहले इसको solve करेंगे, substitution method से, ठीक है, यह थोड़ा सा question हमारे पास change है, तो जो function मेरे पास है, यह function और यह simple derivative है, तो derivative rule हम apply करें इस पे, ठीक है, जो derivative की methods है, कि जो मेरे पास x के root है, उसको let कर लीजे, किसी भी number के, यानि टीक एक्वल कर ले, ठीटा के कर ले, जीक कर ले, तो मैंने इसको यहाँ पे टीक एक्वल किया, तो substitution का method क्या था, कि जैसे ही आप उसको let करते हैं, उसके फोरण बाद हमने उसका क्या लेना है, यहाँ पे derivative, यह हम derivative में एक substitution का method कर चुके हैं, कि अगर हमारे पास derivative का कोई rule ना हो, तो हम उसको substitution method से भी कर सकते हैं, जो मेरे पास क्या होगा, जो function होगा, हम उसको let कर लेते हैं, किसी भी number के, उसके फोरण बाद हमने उसका derivative लेना होते हैं, तो x का square root का मैंने derivative ले लिया, और is equal to d over dx t का भी मैंने, यह सारा rough था मेरे पास, t का भी मैंने derivative ले ले लिया, अब x 1 by 2 का derivative क्या होगा, 1 by 2 पावर शुरू में, x same as it is, 1 by 2 में से मानिस 1 करूँगा, तो मानिस 1 by 2 आ जाएगा, और dt over dx वैसे का वैसे, अब यहां पे x मेरे पास negative है, तो सबसे पहले मैं इसको positive बना लूगा, मानिस 1 by 2 नीचा के 1 by 2 हो जाएगा, तो 1 by 2 को मैंने लिखा, square root में, और dt over dx, अब हम क्या करना चाह रही है, x को dx के साथ रखेंगे, और dt को हम अलाइदा कर लेंगे, तो dx यहां पे divide हो रहा है, 1 के साथ multiply हो जाएगा, तो यह dx हो ज constant को हमने dt के साथ attach कर ले, इसका method होता है, जैसे ही यह मेरे पास complete होगा, तो मेरे पास फॉरण हमने क्या करना है, जो मारे पास question था, असल में अब हमने इन values को put करना है, now putting the values integration e की power x का square root, x का square root मैंने क्या alert किया था, ठीक है, तो यहां पर t आ जाएगा, dx over x का square root, यह देख मेरे पास t था, तो मैंने यहां पर t पूट कर लिया, power में, dx over x का square root मेरे पास था, 2 dt, तो यह 2 dt है, मेरे पास subtudition का method भी यही होता है, कि x को खतम करकि हम दूसरा number ले आते हैं, तो यह constant है, constant को हम पहले बाहर ले आते हैं, integration अब ले ले लेंग, यह की power t, dt का, तो अब मेरे पास मैंने आपको समझाया था, कि हमारे पास exponential function का integration ही होते है, तो two same as it is रहेगा, एकी power t का मेरे पास derivative का, sorry, integration का है, एकी power t ही है, plus c, last पे हमने, अब देखे, question मेरे पास x में है, answer मेरे पास t में आया, जो wrong होगा, तो हमने last पे आके t को, जो हमने let किया था, x के root से, उसमें अब हमने दुबार पूट करने, plus c, ठीक है student, तो यह हमारे पास question complete हुआ, answer हमारे पास है, two e की power x का, square root plus c, तो यह question हमारे पास थोड़ा सा change था, 18, ठीक है, अब हमारे पास है question number 19, तो 19 मेरे पास क्या है, यह भी बिल्कुल easy है, लेकिन exponential में है, integration, one by two e की power, one by two x, minus e की power, minus one by two x, और यह dx, अब देखें, दुबारा मेरे पास exponential function आया है, लेकिन उससे पहले one by two constant है, इसको आप integration से बाढ़ ले लीजिए, क्योंकि जब भी integration के साथ, sorry, variable के साथ, अगर कोई constant multiply हो रहा हो, तो integration से पहले वह आ जाता है, और integration हम ले ले लेंगे, e की power, one by two x, यानि मैं integration को भी अंदर apply कर रहा हूँ, minus integration, e की power, minus one by two x, और dx, ठीक है student, यह मैंने integration को अंदर apply कर ले दोनों के साथ, अब मेरे पास exponential function का integration होता है, यानि e की power x को मैंने आपको पहले यह बता दिया, मेरे पास answer होते है, तो हमने same वही करने है, तो मेरे पास क्या answer था, one by two, अब यहां पर देखिए, e की power, one by two x है, यानि e की power x का integration मेरे पास क्या हो, e की power x ही होगा, यानि one by two same, e की power, one by two x ही रहेगा, इसका answer सेम वही आजाएगा, जैसे मैं आपको formula बताया था, अब इसमें ओ चेंज क्या है, कि जब भी e की power x का integration अब लेंगे, e की power x ह ही होगा, यानि e की power one by two x है, तो e की power one by two x हा जाएगा, इसके बाद, sorry, x के साथ जो number multiply हो रहा है, integration में, वो divide पे भी आ जाता है, ये भी exponential में आपने याद रखना है, कि अगर exponential में, x के साथ power में, जो number multiply हो रहा होगा, student तो वो divide भी भी आ जाएगा, ये मैंने divide पे कर लिया, माइनस, अब देखें, एकी power one by two हमारे पास है, एकी power one by two x का integration मेरे पास क्या होगा, सेम वो ही, एकी power one by two, minus one by two x ही होगा, और divide में x के साथ जो number multiply हो रहा है, वो आपने divide भी करना है, ये लाजमी याद रखेगा, one by two same as it is, अब one by two divide ओपर जाके ये two हो जाएगा, एकी power one by two two x minus minus ये plus हो जाएगा, one by two पर जाके two हो जाएगा, एकी power one by two x और ये plus c, ये भी इस cancer बिलकुल ठीक है, लेकिन हम देखें, तो two दोनों में है, हम इसको two को बाहर ले लेंगे common, ये one by two same as it is रहेगा, ये two मैंने बाहर ले लिया, और बाकी values मैंने वैसी की, वैसी ही लिखनी है, minus one by two x plus c, अब इस two से ये two हमारा हुवा cancel, एकी power one by two x plus एकी power minus one by two x plus c, ठीक है student, तो ये था हमारे पास question 19, जिसका हमारे पास answer है, एकी power one by two x plus एकी power minus one by two x और plus का c, ठीक है student, तो ये हमारे पास question number 19 था, अब हमारे पास है question number 20, जो बिलकुल एजी है है हमारे पास 20 यह भी important question है integration e की power x plus e की power minus x और whole का scale and dx अब देखें इस तरह का question हम पहले कर चुके है question number हमारे पास था 17 के जब भी हमें base की power नजर आ जाए लेकिन power हमारे पास 2 हो तो ज्यादा तर और वहां पे हमने power यानि जो square open करना होगा हमने तो सबसे पहले मैं square open कर रहा हूँ a plus b whole का square is equal to a का square plus b का square मैंने लिख लिया और plus two formula का a और ये b लिख लिया ठीक है student और ये dx यानि a plus b का square a का square plus b का square plus two a b अब हम इसको simplify कर रही है पावर से पावर multiply होती है पावर से पावर multiply होती है अब देखें ये base same है multiply में है तो हम क्या पड़ चुके हैं power को हम add करेंगे लिए यहां पे आगे minus है तो plus minus minus हो जाएगा और ये dx अब e की power 2x plus e की power minus 2x same plus 2x से x cancel हो गया क्या बचा e की power 0 dx अब भी हम थोड़ा से इसको simplify कर सकते हैं e की power 2x plus e की power minus 2x plus 2 और e की power 0 is equal to 1 होता है हमें ये पहले ही पता है कि किसी भी e की number की power अगर 0 हो तो answer वो 1 ही देती है तो e की power 0 is equal to 1 अब देखे student मेरे पास सब का answer integration के हैं तो मैं integration को सबसे पहले अंदर apply कर रहा हूं plus integration e की power minus 2x dx plus integration 2 multi level 2 and dx e की power 2x का integration e की power 2x ही है सेम जो e की power x से वो ही आ जाएगा लेकिन जो x के साथ number multiply है वो divide पे आ जाएगा एकी power minus 2x का derivate integration e की power minus 2x ही है x के साथ जो number multiply होगा वो divide पे भी आने याद रखेगा अब देखें two constant है तो two बाहर आ जाएगा और हम integration लेंगे dx को तो यहां पे integration से derivative कट हो जाएगा answer बचेगा बाकि हमारे पास x और plus c तो यह भी इसका answer match ही है हमारे पास लेकिन हम simple क्या कर रही है constant को plus minus minus हो जाएगा यह one by two हमारे पास है एकी power minus two x और plus का two x और plus का c तो यह भी देखे जाए तो इसका answer बिल्कु ठीक है one by two अगर आप बाहर लेना चाहते है common तो तब भी ठीक है लेकिन यह भी answer हमारा match ही है ठीक है student तो यह हमारे पास था question number 20 जो बिलकुल easy है simple है कि अगर आपको base की power नजर आ जाए तो पहले आप check करेंगे क्या base का अगर आगे derivative है तो मैं इस पर power rule use करूंगा अगर नहीं है base का अगर आगे derivative तो हम उसको किसी ना किसी दरा simplify करेंगे तो एक method यह है कि अगर base की power 2 हो तो हम उसके पर सबसे पहले a plus b whole का square open करेंगे तो यह question मैंने solve किया और यह हमारे पास है question number 20 का answer ठीक है student